के लोग कैनडा से भाग रहे हैं क्यों बैक होम आप जो भी होते हैं यहापर आकर आपको दुबारा से स्टार्ट रहना पड़ता है अब लोग यहाँ पर क्यू डिसाट होते हैं फिर चार-पांट साल के बाद हमें एहसास होता है नहीं यार यह तो गलत कर दिया यहाँ पर लोग तो बहुत ज़्यादा भी कमा रहे हैं इसी तरह से इंफलेशन वहाँ पर भी है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 2023 में क्या कैनडा में आना सही है मैं क्या समझता हूँ क्या ground realities है मैं अपने आपको बहुत बड़ा कोई expert नहीं कहता लेकिन अभी तक मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं मैंने कैनडा का positive चेहरा भी देखा है मैंने यहां के negative चीज़ें भी देखी हैं तो मैं देखना चाहता हूँ कि gross में क्या होता है और net में हमारे पास क्या benefit आता है यहां हमें नुकसान होता है अगर यहां पर हम आते हैं क्योंकि इस चीज़ के हवाले से मुझे comments भी मसूल हुए और इसके इलावे Instagram पर मुझे बहुत सारे messages भी आए तो आज की इस वीडियो को शिरू करते हैं अगर आपने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजेगा दोस्तो अभी तक मेरा Canada में जो सफर है वो एक साल और चार महीना हो चुके हैं मैं अभी भी struggling zone में struggle कर रहा हूँ और अपनी life को बेतर करने के लिए और यहाँ पर अपने आपको sustain करने के लिए जो steps हैं मुझे लगते हैं वो मैं ले रहा हूँ तो इसके हवाले से मैंने देखा कि अब जो है ना बहुत सारी मैंने वीडियोस देखी मेरे सामने से गुजरीं के people are leaving Canada लोगों को यह बताया जा रहा है कि लोग Canada से भाग रहे हैं क्यों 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 यहाँ पर टेक्सिस बहुत हाई है यहाँ पर inflation बहुत है यहाँ पर rents हैं मुश्किल होता जा रहा है यहाँ पर weather बहुत ज्यादा extreme है मेरे background में भी आप देख रहे हैं कि बर्फ है तो इसके हवाले से हम बात करते हैं कि net पर क्या वाकी में benefit बचता है यहाँ फिर आपको Canada नहीं आना चाहिए तो सबसे पहले में एक हवाले का जिकर करना चाहूँगा Canada का जो visa applications का backlog था जुलाई के दोरान it was 2.7 million यानि कि 27 लाख लोग ऐसे थे जो Canada visa के लिए कितार में खड़े थे Canada visa के लिए wait कर रहे थे और दूसरी जाने में हम देख रहे हैं कि social media पर आजकल बताया जा रहा है कि लोग Canada से भाग रहे हैं लोग Canada छोड़ के जा रहे हैं उन्हीं चीज़ों के वाले से हम बात करते हैं तो सबसे पहले है taxes no doubt taxes बहुत ज़्यदा हाई है Canada के अंदर और आपकी income का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो taxes की मद में चला जाता है मैं एक roughly estimate करूं तो आपकी salary का करीब करीब 19% वो taxes की मद में यहाँ पर चला जाता है जिसमें आपका EIA होता है employment insurance जिसमें आपका CPP होता है Canada pension plan और इसके अलावा जो provincial है या federal taxes है उनकी मद में आपके पैसे काट लिये जाते हैं उसके बाद no doubt inflation भी बढ़ती जा रही है और इसके साथ साथ अगर देखा जाए यहाँ पर जो medical system है वो भी बुरी तरह मुतासर है आपको timely इलाज नहीं मिलता इस बात को भी admire करने में इनसान को कोई दिक्कत पेश नहीं आनी चाहिए यह बिलकुल सच है तो इन सब चीजों के तनाजूर में इन सब चीजों के पेशे नजर मैं क्या समझता हूँ अभी तक का जो मेरा Canada में experience है मैं पाकिस्तान के अंदर job कर रहा था मेरी government job थी इसके ल normal jobs हैं यह कोई elite class jobs नहीं है यह कोई white collar jobs नहीं है लेकिन फिर भी मैं alhamdulillah Allah पक का शुकर अदा करना चाहूँगा कि पाकिस्तान के मकाबले में जहाँ पर मैं government job कर रहा था जहाँ पर मैं teaching कर रहा था जो के white collar jobs है उसके मकाबले में यहाँ पर सुरितहाल बहुत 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 गो के यहाँ पर भी bad experiences हुई है मेरी health का issue है hospital में गया वहाँ पर मुझे बहुत जादा दुश्वारी का सामना करना पड़ा लेकिन फिर भी जब इनसान overall बात करता है तो सुरितहाल बेतर हो जाती है अब देखें यहाँ पर taxes काटे जाते हैं मैंने बात की EI की मैंने बात की CPP की अब CPP क्या है Canada pension plan जब आप बुड़े हो जाएंगे pension के करीब पहुंच जाएंगे तो आपका पैसा आपको pension की मद में मिलेगा फिर आ जाता है EI employment insurance यह पैसे हर महीने आपकी salary से काटे जाते हैं अगर आप Canada के अंदर काम करें और आप अपनी job lose कर देते हैं ठीक है जो आपकी total income होती है मन्तिली ठीक है जो आप काम कर रहते हैं उसके दुना वो आपको government आपको payback करती है आपका पैसा वो फिर आ जाते हैं टेक्सिस अब देखें जहां पर आप टेक्सिस देते हैं वहाँ पर असाइशे भी होती है मैं अगर इंडिया पाकिस्तान की बात कर गदर है यहाँ पर इंसान की गदर है यहाँ पर जानवरों की गदर है यहाँ पर basic necessity जो है वो आपको provide की जाती है आप भूके नि मरते तो यह सारी चीज़ें भी देखने चाहिए अगर आप टेक्सिस पे करने हैं बुरा लगता है यार मैं अगर for example कहता हूं को two weeks में ठीक ह पाकिस्तान में महंगाई नहीं है क्या दूसरे यॉरप के country's में महंगाई नहीं है तो फिर इंसान अगर Canada छोड़ेगा तो फिर कहां जाएगा यॉरप में मेरे कुछ दोस्त है मेरी इस हवाले से उनके साथ भी बात हुई तो उन्होंने भी यह कहा कि यार यहाँ पर भी य साथ होते हैं आपके हाथ में हैं कि आप यहाँ पर आते हैं आपने अच्छा काम करना है आपने बुरा काम करना है बैक होम आप जो भी होते हैं यहाँ पर आकर आपको दुबारा से स्टार्ट रहना पड़ता है आप यहाँ पर कुछ स्किल सिखें यार आप यहाँ पर हाई हम इनी चीज़ों के पीशे बागना शीर्डू कर देते हैं व फिर 4-5 साल के बाद हमें एषसास होता है ले यार यह तो गलत कर दिया ये आपके अपने हाट में है आप नार्मल काम करना चाते हैं फैक्ेटरी में काम करना चाते हैं आप नहीं करना चाते हैं आप यहाँ पर पढ़ें, आप यहाँ पर सीखें कुछ स्किल्स और आकर अच्छी जॉब्स करें और अच्छी इंकम करें, it's up to you, पहले जो 3-3 साल आप यहाँ पर temporary comfort के मद में जो है, वो कुछ चीज़ें करते हैं, नॉर्मल काम करके पैसा कमाते हैं, वो आप ना कमाएं, 2- बढ़ रही है, ठीक है, 5-5-6-6 दिन करते हैं, लेकिन इसके पीछे में आपको to be honest बताओ, multiple factors हैं, एक तो पीछे घरवालों की उमीदें, family की उमीदें, रिष्टदारों की उमीदें, और हर दूसरे दिन कोई ना कोई पीछे से phone कर कहता है, यार हमें पैसे चाहिए, अब यहाँ पर कोई machine तो नहीं लगी, तो यह चीज होगी, फिर उसके बाद, देखें, यहाँ पर भी खर्चे हैं आपके, ठीक है, no doubt, लेकिन यह जो पीछे वाले भी खर्चे हैं, यह भी आपने चलाने है, चाचार पांच-पांच घर एक बंदा चलाना शिरू कर देता है, त नहीं आएंगे, कि यहाँ पर हालात खराब हैं, 2023 में नहीं आना, क्योंकि यहाँ पर महंगाई है, तो दुनिया में हर तर्फ महंगाई बढ़ रही है, तो फिर आप कहां जाएंगे, फिर जहाँ पर आप बैख होम के मकाबले में, आप अच्छी लाइफ गुजारेंगे, यहां पर back home के मकाबले में आप फिर भी बहतर कमा लेंगे, यहां पर back home के मकाबले में आप यहां पर अच्छे तरीके से sustain कर लेंगे, और एक वक्त आएगा कि आप यहां पर settle भी हो जाएगे, और Canada में 2023 के दुरान आने का सबसे बहतर, मुझे जो लगता है कि क्यों आना चाह आपको काफी benefit होगा, इस चीज़ का आपको benefit हो सकता है, वगर यहां पर आप आते हैं, तो आपको जो पी आर है, वो असानी के साथ मिल सकती है, बाकी मुलकों के मकाबले में, तो मैं यही समझता हूँ, के चैनेडा के अंदर अब आपको आने में फायदा यह नुक्सान नहीं है, यहाँ पर काम भी सही है, ठीक है बहुत सारे मुलकों के मुकाबले में, क्योंकि यहाँ पर तो crowd board हो चुगे, यहाँ पर तो अबादी इतनी नहीं है, काम भी ठीक है, immigration में आपको असानी हो जाती है, आपको status यहाँ पर मिलना असान हो जाता है बाकी मुलकों के मकाबले में जहां आपर immigration काफी tough है तो मेरी नजर में तो Canada is a better country बाकी मैंने तमाम तर चीज़ें आपके सामने रख दी है वीडियो अच्छे लगी तो मेरा YouTube चैनल जरूब सब्सक्राइब भीजिएगा Thank you so much